Assalamu alaikum dear students of class sixth. Students open new chapter motion and measurement of distances. Students आज का जो हमारा नया टॉपिक है वो है motion और types of motion के बारे में भी आज थोड़ी लर्न करने कोशिश करेंगे। The movement of an object is called motion. An object is said to be in motion when its position changes with time. एक दरख्त की हम बात करेंगे, वो फिक्स्ड होता है एक ही जगह पे, तो हम ये कह सकते हैं कि ये स्टेशनरी है। सिमिलरली एक मकान, एक स्कूल, फैक्ट्री, इलेक्ट्रिक पोल्स या टेलीफोनिक पोल्स या स्टेशनरी ऑब्जेक्ट्स जो हैं ये remain at a fixed place, ये एक ही जगह रहते हैं। तो हम दूसरी साइड में देखते हैं एक आदमी, animals, birds, car, bus, train, ship, aeroplane etcetera, ये एक ही जगह पे स्टेशनरी नहीं होते हैं ऑल the time, ये मूव कर सकते हैं एक जगह पे दूसरी जगह। मिसाल के तौर पर a man can walk along a road. इसी तरह एक animal like dog keeps on moving here and there, birds fly in the sky. Similarly एक कार या बस, ट्रेन, शिप या एरोप्लेन जो है ये मूव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह। जो मूवमेंट होती है एक ऑब्जेक्ट की, इसी को motion कहते हैं। The movement of an object is called motion. जो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है हर एक मूविंग बॉडीज़ की, ये चेंज हो, इस जो ये चेंज करती हैं पोजीशन विथ टाइम। एक ऑब्जेक्ट को हम motion में तब कहेंगे या, या मूविंग में होता है जब इसकी जो पोजीशन होती है वो चेंज होती है विथ टाइम। मिसाल के तौर पर जब पोजीशन होती है एक of a car changes with time, we say that the car is moving और that car is in, हम कहते हैं कि कार motion में है। स्टूडेंट्स, अगर हम ऑब्जेक्ट जो मूव करता है फेयरली फास्ट, तो हम इसकी जो मूवमेंट है, इसका जो motion है, ये हम ऑब्जर्व कर सकते हैं आसानी से। अगर एक ऑब्जेक्ट मूव करता है वेरी स्लोली, तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है कि हम इसको ऑब्ज़र्व करेंगे, इसका जो मूवमेंट है इमीडिएटली इसको हम ऑब्ज़र्व करेंगे, ये हमारे लिए मुश्किल है। मिसाल के तौर पर एक रिस्ट वॉच जो होता है इसके तीन हैंड्स होते हैं, सेकंड हैंड, मिनट, मिनट हैंड और our hand, जो मूव करते हैं, move round and round on the dial of the watch. Now जो सेकंड हैंड वॉच का होता है वो मूव करता है क्विकली, तो हम इसको ऑब्जर्व कर, करते हैं, इसकी जो इसका जो मूवमेंट होता है इसी तरह जो movement of the second hand of a watch ये बहुत ईजीली ये मूव करता है। But the minute hand and hour hand of a watch जो है ये मूव करता है quite slow so their movement can not be observed easily जो मिनट सॉरी आवर हैंड का जो मूवमेंट है इसको हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते हैं। We will have to keep on observing the position of minutes hand and hours hand for quite some time to find out whether they are moving or not. This is because when an object moves its position changes with time. यानी कि इसका जो मूवमेंट है ये चेंज होता है विथ टाइम। जब एक ऑब्जेक्ट स्टेशनरी होता है जो मूविंग नहीं करता है it is said to be at rest इसको हम कहते हैं कि ये रेस्ट में है। एक हाउस है या एक ट्री है, ये स्टेशनरी है, ये मूविंग में नहीं होता है तो हम एक हाउस या ट्री को कहते हैं कि ये रेस्ट में है। They are not in a motion. Even the same object can be at rest or in motion at different times. मिसाल के तौर पर जब एक कार स्टेशनरी होती है, मूविंग में नहीं होती हैं, तो हम कहते हैं कि ये रेस्ट में है। जब एक कार मूविंग करती है, मूविंग में होती है, तो हम कहते हैं कि ये मोशन में है। तो ये हमें क्लियर हो जाएगा जब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ motion. जो motion है या मूवमेंट है हर एक ऑब्जेक्ट्स की, ये सेम नहीं होती हैं। ये डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ motion होती हैं, मूवमेंट्स होती हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ motion जो हैं वो हैं rectilinear motion, circular motion, rotash rotational motion और पीरियडिक motion. तो स्टूडेंट्स इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इनको वन बाय वन डिस्कस ज़रूर करेंगे। रेक्टिलिनियर motion क्या है, सर्कुलर motion क्या है, रोटेशनरी motion क्या है, पीरियडिक motion क्या है। तो इसमें आपको पूरा ये क्लियर हो जाएगा। दीजिए इजाज़त, खुदा।